Hello everyone, my name is Aishwarya Mishra, welcome back to my YouTube channel. तो अभी हमारा टॉपिक चल रहा है MRI magnetic resonance imaging. अभी तक हम इसका इंट्रोडक्शन, हिस्ट्री, फिनोमिनन और प्रिंसिपल देख चुके हैं कि, कि मैग्नेटिक फील्ड इसमें कैसे अप्लाई हो रहा है, रेजोनेंस कैसे हो रहा है और इसमें रिलैक्सेशन कैसे हो रहा है। अब हम देख अब हमें लास्ट स्टेप जो है वो देखने की इमेजिंग फॉर्मेशन कैसे हो रहा है कि अभी तक रिलैक्सेशन का स्टेप हो चुका है कि जो भी डीफेजिंग जो भी होनी थी, जो इन फेज़ में आए थे प्रोटॉन्स वो डीफेज हो चुके हैं और हाई एनर्जी से लो एनर्जी में भी आ चुके हैं दोबारा। तो अब इस रिलैक्सेशन के बाद में इमेज कैसे बनेगी वो हम देखते हैं। Producing an image from signal requires that a specific slice within the patient body be examined and voxel be designated within the slice. यानी कि अब हमें एक सिग्नल इमेज एक इमेज बनाने के लिए, किसी भी सिग्नल से एक इमेज बनाने के लिए हमें कोई एक स्पेसिफिक स्लाइस चाहिए जिसकी हमें इमेज बनानी है, या फिर एक वॉक्सल, उस स्लाइस के अंदर एक वॉक्सल डेजिग्नेटेड होना चाहिए। जैसा कि हमने सीटी में भी देखा था कि जो भी इमेज बनती है वो पिक्सल वाइज या फिर वॉक्सल वाइज बनती है। पिक्सल वाइज टू डी इन्फॉर्मेशन देगी और वॉक्सल वाइज थ्री डी इन्फॉर्मेशन देगी। तो अभी तक हमने देखा कि जो MRI मशीन थी जब उसमें बॉडी अलाइंड हुई है तो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में अलाइंड हो चुकी है। यानी मैं आपको इसको इस तरीके से बताती हूँ कि एक ह्यूमन बॉडी है, इसको अगर हम अभी तक देखें तो इसमें जो प्रोटॉन्स हैं वो जो हाइड्रोजन एटम्स हैं जो वो अलग अलग रैंडमली प्रेजेंट हैं। यह है विदाउट मैग्नेटिक फील्ड, कोई भी यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड ज़ीरो है, ठीक है। जब हमने इसको मैग्नेटिक फील्ड में अलाइन किया, ठीक है, तो अब इसमें जैसे कि इस इस डायरेक्शन में अगर मैग्नेटिक फील्ड लग रहा है तो इसी डायरेक्शन में ये अलाइंड हो चुका है पूरी बॉडी के हाइड्रो हाइड्रोजन न्यूक्लियाइज, ठीक है। अभी तक हमने देखा था कि अब मैग्नेटिक फील्ड में इसको बॉडी को प्लेस करने के बाद में जो प्रोटॉन है वो प्रिसीजन करते हैं, प्रिसीजन करते हैं एक स्पेशल फ्रीक्वेंसी से जिसे हमने लार्मर फ्रीक्वेंसी कहा था। अभी Larmor frequency according to its formula Larmor equation कि ये डिपेंड किस पे कर रही है, F L is equal to gamma B upon two pi, यानी ये मैग्नेटिक फील्ड पे डिपेंड करती है। Gyromagnetic ratio is constant, two pi is constant. So ये फ्रीक्वेंसी किस पे बेस्ड होगी, मैग्नेटिक फील्ड पे, यानी जितना स्ट्रॉन्ग ये मैग्नेटिक फील्ड होगा उतनी ही ज़्यादा इसकी फ्रीक्वेंसी होगी। बट अभी अगर हम देखा जाए तो हाइड्रोजन एटम्स के लिए सबके लिए गायरोमैग्नेटिक रेशियो इक्वल होगा 46.2, वो इक्वल होगा 42.6, सॉरी, तो वो इक्वल है। तो इस तरीके से किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में अप्लाई करने के बाद में लार्मर फ्रिक्वेंसी इन सबकी सेम रहेगी। तो हमें कोई भी बॉडी का पार्ट अलग देखने को मिलेगा ही नहीं, हर स्लाइस की, हर प्रोटॉन की, और जब एक ही फ्रिक्वेंसी है तो आप उसको कैसे इनकोड करोगे। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसके लिए हमें एक स्पेशल टाइप की कॉइल्स लगानी पड़ती है। अभी तक ये सिचुएशन है, ठीक है। अब हमने इसको क्या किया है कि इसमें लगा दी है कुछ कॉइल्स, कुछ कॉइल्स अलाइन कर दी है इस तरीके से।
अब इसमें क्या होगा, इन कॉइल्स के कारण, इन कॉइल्स को कहते हैं ग्रेडियंट कॉइल, ठीक है। ये कॉइल्स क्या करेंगे कि एक वीकर मैग्नेटिक फील्ड, जब इनमें कोई भी अगर करंट या कोई भी पल्स अगर हम इसमें जनरेट करेंगे तो ये ग्रेडियंट कॉइल्स क्या करेगी, एक वीकर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करेगी। अब इन पे सबसे पहली बात तो ये ग्रेडियंट कॉइल्स जो है वो हमेशा जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है इसी की डायरेक्शन में लगाया जाएगा। तो जब हमने ये ग्रेडियंट कॉइल्स लगाएंगे तो ये कंपेयर टू इट बहुत ही वीक मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करेगी, यानी कि ऑलमोस्ट पॉइंट जीरो वन। अगर ये टू टेस्ला का है, अगर जो मैग्नेटिक फील्ड मान लिया हमने टू टेस्ला का हम यूज़ कर रहे हैं मैग्नेटिक, मैग्नेटिक MRI मशीन में, तो हमने क्या किया, जो ग्रेडियंट कॉइल्स जो है वो ग्रेडियंट अगर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी तो वो बहुत ही कम यानी पॉइंट जीरो वन टेस्ला का यूज़ कर सकते हैं हम इसमें, एक तरीके से माना है ये। तो इस टाइप से क्या होता है कि ये बहुत ही कम टाइप का कोई मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी जो एक एंड पे माइनस में होगा और एक एंड में पॉजिटिव होगा। ग्रेडियंट का मतलब हमें पता है कि वो एक ग्रेडियंट सब लगा देगी, यानी प्रवणता। ग्रेडियंट का मतलब होता है प्रवणता कि इस जगह अगर कम होगी तो इस जगह ज़्यादा होगी। एक ग्रेडियंट कॉइल का मतलब ये हुआ कि एक ग्रेडियंट स्थापित कर देगी इसके अंदर। तो अब हम देख रहे हैं कि अगर जब हमने ग्रेडियंट कॉइल लगा दी और इधर टू टेस्ला ऑब्वियसली लग रहा है, तो जो कंबाइंड मैग्नेटिक फील्ड है वो हर हर स्लाइस में या फिर हर पोजीशन में अलग-अलग हो जाएगा। अभी तक हर पार्ट का जो मैग्नेटिक फील्ड था वो सेम आ रहा था, उसकी फ्रिक्वेंसी सेम आ रही थी, बट अब हमने जब इसमें ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर दिया है तो हर पार्ट की कुछ ना कुछ डिफरेंस, कुछ ना कुछ वेरिएशन होगी, बिकॉज कंबाइंड मैग्नेटिक फील्ड हम यूज़ ले रहे हैं अब इसमें। अब इसमें ये भी जुड़ेगा जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, प्लस ये भी जुड़ेगा जो कि ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड है, और उसके अकॉर्डिंग फ्रिक्वेंसी आएगी। तो अब हमें हर पार्ट की अलग-अलग फ्रिक्वेंसी मिल जाएगी। अभी ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड तीनों डायरेक्शन में लग सकता है, एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन या फिर जेड डायरेक्शन, ठीक है। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि अब ग्रेडियंट पॉइंट अप्लाई करने के बाद में ही आपको सिग्नल रिसीव होगा। आपको सिग्नल तो पहले ही रिसीव हो चुका था, जैसे कि हमने जब रिलैक्सेशन किया था तब हमने देखा था कि जो हाई एनर्जी स्पिन्स थे वो लो एनर्जी स्पिन्स में कन्वर्ट हो रहे थे। अब जो हाई से लो में जा रहे थे तो ये कुछ एनर्जी को रिलीज़ कर रहे थे, ये एनर्जी ट्रांसफॉर्म हो रही थी MRI सिग्नल या फिर रेडियो वेव्स में, रेडियो वेव्स में तब्दील हो रही थी, रेडियो वेव्स में कन्वर्ट हो रही थी। इन रेडियो वेव्स को हमने MRI सिग्नल के जैसे लिया था, बट हमें ये नहीं पता लग रहा था कि सिग्नल किस जगह से आ रहा है। तो अब हमने क्या किया, जब ये ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर दिया है तो इसमें क्या हो चुका है, हर पार्ट की अलग फ्रिक्वेंसी है, तो हर पार्ट का हमें सिग्नल अच्छे से मिल सकेगा। सेम फ्रिक्वेंसी के कारण आप जो सिग्नल है उसको नहीं बता पा रहे थे, डिटर्मिनेशन उसकी लोकेशन को नहीं बता पा रहे थे। अब हम इसको देखते हैं पूरा डिटेल में, थ्योरी में। अभी तक मैंने आपको ये समझा दिया है कि वाई इस ग्रेडियंट फील्ड इज यूज्ड, ठीक है, क्यों यूज़ किया गया, क्यों ज़रूरी है।
अब देखिए, in MRI machine body is aligned with strong magnetic field and this magnetic field determines Larmor frequency of proton. कि अब जो एक मैग्नेट, ये मैग्नेटिक फील्ड है वही डिटरमाइन करेगा इस लार्मर फ्रिक्वेंसी को इस फॉर्मूला के द्वारा, ठीक है। This time every hydrogen nuclei will have the same frequency, same frequency होगी सबकी। So a gradient magnetic field will be superimposed on the main magnetic field by using gradient coils. कि अब हमने क्या किया है, ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड उस पर लगाया है, विल बी सुपर इम्पोज यानी अध्यारोपित किया है, यानी उसके ऊपर लगाया है on the magnetic field, main magnetic field, main magnetic field के ऊपर अध्यारोपित किया है सेम डायरेक्शन में, ठीक है। The gradient coils produce weaker magnetic field, बहुत वीक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेंगी। This gradient coils are intermittently pulsed for a fraction of second each time. अब इसमें क्या क्या इंटरमिटेंटली मतलब कंटिन्यूस नहीं है, छोटे छोटे टाइम के बाद में इंटरवल में हमने उसको पल्स्ड किया है, यानी उसमें एनर्जी दी है for a fraction of second, कुछ सेकेंड्स के लिए, जिससे कि उसमें जो होता है मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता रहे time time to time. Each pair of coils produces a small magnetic field gradient. जो भी कॉइल्स होंगी उनका हर जो पेयर होगा वो एक स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड ग्रेडियंट को प्रोड्यूस करेगा। So the combined magnetic field varies at one end of axis to the another end. तो इस तरीके से क्या होगा, जो कंबाइंड मैग्नेटिक फील्ड होगा यानी main magnetic field plus gradient magnetic field, वो क्या करेगा, वेरी करेगा एंड टू एंड, जिससे कि हमें एक सिग्नल मिलेगा। The purpose of magnetic field inhomogeneities, कि अब हम इस मैग्नेटिक फील्ड में इनहोमोजिनिटीज़ यानी असमता ला रहे हैं, उसका पर्पज़ क्या है, हम जानबूझ के असमता ला रहे हैं तो उसका पर्पज़ क्या है। फर्स्ट स्लाइस सिलेक्शन, कि हमें स्लाइस सेलेक्ट करने को हेल्प मिलेगी कि कितनी स्लाइस हमें एज ए इमेज लेनी है। दूसरा pixel localization within the slice, अब इस स्लाइस के अंदर पिक्सल की क्या लोकेशन है, यानी कहाँ से सिग्नल मिल रहा है हमें, उस उसके लिए हमें ये दोनों चीज़ें, इन दोनों चीज़ों के लिए हमें ये इन होमोजिनिटीज़ लानी पड़ती है। Three gradient coils are key feature distinguish on M R images. अब हमने थ्री ग्रेडियंट कॉइल ली है। जेड ग्रेडियंट जो होती है स्लाइस सिलेक्शन ग्रेडियंट कहलाती है, यानी ये स्लाइस सिलेक्शन में हेल्प करेगी। वाई ग्रेडियंट जो होगी वो फेज इनकोडिंग होती है, यानी जो फेज है अब जब रिलैक्सेशन के बाद में जब वो वापस से डी फेज हो रहे हैं तो वो अलग अलग फेज में चले जाएंगे। रिलैक्सेशन में हमने देखा था कि वो जब इन फेज थे सारे, वो अब अलग अलग फेज में डी फेजिंग हो चुकी है। तो अब इन फेज को इनकोडिंग करना है कि ये फेज कहाँ पर प्रेजेंट है, कितने एंगल पे प्रेजेंट है, वो क्या करेगा, वाई ग्रेडियंट करेगा। ये फेज इनकोडिंग ग्रेडियंट है। X gradient frequency encoding gradient की अब जो फ्रीक्वेंसी, अब लार्मर फ्रीक्वेंसी भी चेंज होगी क्योंकि अब हमने क्या यूज़ किया, नेट मैग्नेटिक फील्ड यूज़ किया है लार्मर फ्रीक्वेंसी के लिए, कंबाइंड मैग्नेटिक फील्ड यूज़ किया है जो कि अलग अलग होगा हर जगह के लिए, हर एक प्रोटॉन के लिए, बिकॉज अब हर, हर एक प्रोटॉन अलग अलग मैग्नेटिक फील्ड को फील कर रहा है, तो इसलिए हमने जो फ्रीक्वेंसी इनकोडिंग ग्रेडियंट कहते हैं वो एक्स ग्रेडियंट को कहते हैं, ये फ्रीक्वेंसी को डिसाइड करेगा। तो अभी तक ये हुआ कि हमने तीन तीन ग्रेडियंट कॉइल्स यूज़ करके ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड लगा दिया है, जिससे हमें पिक्सल लोकलाइजेशन पता चल चुकी है, यानी कहाँ से determination of M R signal पता चल चुका है, कहाँ का क्या लोकेशन है एम आर सिग्नल की।
अब आपको पता है जो भी कोई भी हम इमेज ले रहे थे अभी तक पिक्सल या वॉक्सल में ले रहे थे तो ये एक थ्री डी वॉल्यूम स्ट्रक्चर है किसी भी टिश्यू की या किसी भी पार्टिकल की, जिसमें वॉक्सल कहते हैं। अब इसमें देखिए हमने बोला कि जो जेड एक्सिस है, अब जब यहाँ पे जेड एक्सिस में ग्रेडियंट लगाएँगे तो ये क्या करेगा, स्लाइस थिकनेस। अब आपको देख सकते हैं कि ये स्लाइस थिकनेस को डिटरमाइन कर रहा है। अगर आप प्रैक्टिकली देखना चाहें तो इस तरीके से क्या होगा, स्लाइस थिकनेस जेड ग्रेडियंट में, जेड एक्सिस में ग्रेडियंट लगाने पर ये क्या करेगा, स्लाइस को डिटरमाइन करेगा। इसके अलावा जो हमने वाई एक्सिस पे ग्रेडियंट लगाया है, ठीक है, तो वाई एक्सिस वाला ग्रेडियंट क्या करेगा, फेज बताएगा, क्योंकि इसी इसी वॉक्सल में कि ये इस टाइप से प्रीसीज कर रहा है या फिर यहाँ प्रीसीज कर रहा है, तो ये फेज इनकोडिंग है। और इसके अलावा ये वाला जो एक्सेसिस होता है वो क्या बताएगा, फ्रीक्वेंसी बताएगा कि किस फ्रीक्वेंसी से प्रोसेस कर रहा है, ठीक है। ये तो फेज बता देगा कि क्या डायरेक्शन है, ये फ्रीक्वेंसी बता देगा किस फ्रीक्वेंसी से कर रहा है। मेन ये जो डायग्राम मेरा बनाने का मतलब था, ये बताना था कि स्लाइस थिकनेस कैसे, जेड एक्सिस कैसे डिटरमाइन करेगा, तो आपको आसानी से पता चल सकता है कि स्लाइस थिकनेस कैसे डिटरमाइन करेगा। अब देखिए हमें फाइनली एक मिल चुका है कि अब हमें मिल चुका है, सिग्नल मिल चुका है, लेकिन अब उससे इमेज को कैसे रिकंस्ट्रक्ट करेंगे वो देखते हैं। After selecting a slice frequency encoding, slice frequency encoding को सेलेक्ट करने के बाद में represents the pixel at lower magnetic field, the other represents the pixel at higher magnetic field. अब हमें पता पता चल चुका है ग्रेडियंट के कारण कि एक पिक्सल तो लोअर मैग्नेटिक फील्ड पर है और एक हाई मैग्नेटिक फील्ड पे है, तो हम इसे प्रोजेक्शन का नाम दे सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने सीटी स्कैन में देखा था प्रोजेक्शन हमने एक्सरेज के लिए कहा था कि एक इंटेंसिटी होती है लो टू हाई, तो वो उसमें एक्सरे के दौरान मानी जा रही थी। अब इसमें क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड है, लेकिन अब हमें ये पता चल चुका है कि एक पिक्सल एक एंड पे लोअर मैग्नेटिक फील्ड में हो सकता है और एक यहाँ पे जो पिक्सल है वो हाई मैग्नेटिक फील्ड पे होगा। तो ये क्या करेगा, एक ग्रेडियंट सा यानी प्रवणता स्थापित कर देता है और एक प्रोजेक्शन इसे हम टर्म दे सकते हैं। Multiple projection can be maintained in MRI by electronically rotating the gradient magnetic field around the patient के अब इससे क्या हो सकता है कि हम मल्टीपल प्रोजेक्शंस भी ऑब्टेन कर सकते हैं। कैसे? जब किसी भी पेशेंट के चारों तरफ अगर हमने मैग्नेटिक फील्ड को लगाया है, ये पेशेंट है, अब हमने इसके चारों तरफ अगर मैग्नेटिक इलेक्ट्रॉनिकली मैग्नेटिक फील्ड को अगर इसको रोटेट किया है तो क्या होगा कि इसमें मल्टीपल प्रोजेक्शंस लगेंगे, ठीक है। तो इन मल्टीपल प्रोजेक्शंस के कारण हम इसमें क्या कर सकते हैं, इसे बैक प्रोजेक्शन मेथड का नाम दे सकते हैं, जो कि हमने सीटी स्कैन में देखा था कि जो प्रोजेक्शंस थे अगर उनको बैकली प्रोजेक्ट किया जाए तो उसे बैक प्रोजेक्शन मेथड का नाम दिया जा रहा था और वही इमेज रिकंस्ट्रक्शन में यूज़ किया जा रहा था। इसमें भी सेम थिंग है, बट इसमें क्या है, आप ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड को आपको चेंज करना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉनिकली रोटेट करना पड़ेगा मल्टीपल प्रोजेक्शंस के लिए। तो ये जो चीज़ थी ये एमआर स्कैनर, जो अर्लीस्ट एमआर स्कैनर्स थे जो पहले यूज़ की जा रहे थे, उसमें इसी तरीके से इमेज रिकंस्ट्रक्ट की जा रही थी कि हमें मतलब पेशेंट को प्लेस करने के बाद में जो ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड है उसको इलेक्ट्रॉनिकली रोटेट करना पड़ रहा था ताकि मल्टीपल प्रोजेक्शंस निकले, यानी हर जगह से कुछ ना कुछ ऐसे पिक्सल्स निकलें जो कि एक लोअर मैग्नेटिक फील्ड पे हो और एक हाई मैग्नेटिक फील्ड पे हो। तो इस तरीके से रोटेट करना पड़ रहा था। तो पहले यही यूज़ हो रहा था, but new M R स्कैनर जो है वो इमेज को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए डिफरेंटली रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो ग्रेडियंट यूज़ नहीं करते। The gradient is also use, ठीक है, ग्रेडियंट हमेशा यूज़ होगा क्योंकि हमें एमआर सिग्नल को लोकेट करना है। बट जो बैक प्रोजेक्शन मेथड होगा उसको एलिमिनेट कर दिया है, उसको हटा दिया है बिकॉज ऑफ मोशन आर्टिफैक्ट्स। कि अब देखो जब आप उसको पूरे मैग्नेटिक फील्ड को, ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड को रोटेट कर रहे हो, मोशन आर्टिफैक्ट आ जाएगा इमेज में, ठीक है, ब्लरनेस, ब्लर आ जाए, ब्लर आएगी इमेज, तो इसलिए हमने इसको हटा दिया है। अदर प्रॉब्लम्स लाइक इलेक्ट्रिकली भी ये, इलेक्ट्रॉनिकली भी ये बहुत ज़्यादा हार्ड है, कॉम्प्लेक्स सर्किटरी बनती है इससे, ठीक है, तो इसलिए हमने इस बैक प्रोजेक्शन मेथड को हटा दिया। कैसे कि बैक प्रोजेक्शन मेथड में क्या हो रहा था, ये पेशेंट है, ठीक है, मल्टीपल प्रोजेक्शंस यहाँ से, अब ये कोई भी ग्रेडियंट फील्ड के कारण यहाँ पे लो लो सिग्नल और यहाँ पे हाई सिग्नल बन रहा है, या फिर ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, इस ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड को रोटेट करवा दिया चारों तरफ। तो अब एक चारों तरफ रोटेट करवाने से क्या होगा, हर जगह यही कंडीशन बन जाएगी कि एक लो मिलेगा और एक हाई मिलेगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमने काफ़ी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बैकली प्रोजेक्टेड कर दिए हैं, इसे बैक प्रोजेक्शन मेथड कहा था। बट क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि अब ऐसे रोटेट होने के कारण क्या होगा, काफ़ी मोशन आर्टिफैक्ट्स आ सकते हैं। तो अब हमने एक नया और एक सही मेथड यूज़ किया है, फोरियर ट्रांसफॉर्म मेथड। ये क्या है, ये एक तरीके से मैथमेटिकल एल्गोरिदम है। Fourier transformer is a mathematical algorithm that converts the measured composite signal to the associate amplitude as varying frequency is applied to digitize signal to sort out amplified at each frequency. यानी अब इसमें क्या हो रहा है, मैं आपको बताती हूँ कि मैं ये मैथमेटिकल एल्गोरिदम है, इसमें क्या होगा, जो भी हमने कंपोजिट सिग्नल मिला है, मेजर्ड कंपोजिट सिग्नल है, उसको हमने जो भी एम्पलीट्यूड है उसके अकॉर्डिंग उसको वेरिंग फ्रिक्वेंसी पर हमने रखा है, जिससे कि हमें एक एग्जैक्ट एम्पलीट्यूड, मतलब हर फ्रिक्वेंसी का एग्जैक्ट एम्पलीट्यूड हमें डिजिटाइज्ड सिग्नल की तरह मिल सके। जैसा कि मैं इस डायग्राम में आपको दिखाऊंगी कि देखिए इसमें क्या हो रहा है कि कोई भी सिग्नल है, जब हमने इसको आरएफ सिग्नल इंटेंसिटी आई है, जब हमने इसको रेडियो फ्रिक्वेंसी दी तो ये यहाँ पे था, जब हमने इसको रिलैक्सेशन किया यानी आरएफ को टर्न ऑफ किया तो ये कुछ इस टाइप से गिरेगी इंटेंसिटी। तो इसमें इस वक्त इसी एनर्जी को तो हमने एज एम आर सिग्नल ले रहे हैं कि इसी वक्त क्या उसका मैग्नेटिक फील्ड होगा, क्या उसकी फ्रिक्वेंसी होगी, उसी को हमने एज एम आर सिग्नल लिया है। तो इस टाइप से ये इस टाइप से बन सकता है कि ये पहले नीचे गिर जाएगा, फिर आरएफ हमने ऑन की 90 डिग्री की, फिर ये ऊपर हुआ, फिर उसके मतलब फिर ये बढ़ा सिग्नल इंटेंसिटी, फिर हमने आरएफ को डाउन कर दिया, फिर ये वापस से नीचे आ गया। तो इस टाइप से ये हमारे पास में मेन ग्राफ ये है, ठीक है। जब हमने इस पर फोरियर ट्रांसफॉर्मर को अप्लाई किया तो ये इस टाइप से कुछ ग्राफ देगा फ्रिक्वेंसी का कि ये एक एक एम्पलीट्यूड डिसाइड कर देगा यहाँ पे। अब ये जो एम्पलीट्यूड है ये डिजिटाइज होकर के, ये डिजिटाइज ये कंप्यूटर में फिल्ड हो जाएगा, जिससे कि हमें एक एग्जैक्ट MRI मिल सकेगी। ये मैथमेटिकल एल्गोरिदम है, आप लोगों को समझने में थोड़ी परेशानी हो सकती है, but it is a very important algorithm in mathematics, Fourier transformer. इसमें कोई भी अगर ये इजी सिग्नल है तो ये इसको एज अ फ्रिक्वेंसी, अभी तक ये इंटेंसिटी और टाइम का ग्राफ है, इसको इसने फ्रिक्वेंसी में तब्दील कर दिया है। इसके लिए एक मैथमेटिकल एल्गोरिदम लगती है।
तो इसमें अभी तक क्या हुआ? बैक प्रोजेक्शन मेथड हमने यूज़ नहीं किया फोरियर ट्रांसफॉर्म यूज़ किया है कि इसके अंदर जो भी कंपोजिट सिग्नल है, उसके एम्पलीट्यूड को इन्होंने एज अ फ्रिक्वेंसी हमने बना दिया है, ठीक है? सो अब देखो image can be reconstructed in any plane अब इस इस मेथड के बाद में जो सिग्नल फ्रिक्वेंसी का हमें ग्राफ मिला है, वो एनी प्लेन पे रिकंस्ट्रक्ट किया जा सकता है एक्सियल कोरोनल सजाइटल पे with the help of software available जो सॉफ्टवेयर हमारे पास अवेलेबल होगा, और इमेजेस जो हैं वो डिस्प्लेड हो जाएगी ऑन द कंप्यूटर ठीक है? तो अभी तक हमने जो M R M R I में यहाँ तक इसका प्रिंसिपल कंप्लीट होता है। फर्स्टली हमने इसमें क्या देखा था? फर्स्टली हमने इसमें देखा कि मैग्नेटिक फ़ील्ड को अप्लाई किया है। सबसे पहला जो था वो तो ये था कि जो प्रोटॉन है, हाइड्रोजन प्रोटॉन्स उसमें कैसे अलाइंड होते हैं, हाइड्रोजन प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं बॉडी में, ठीक है। दूसरा हमने इसको मैग्नेटिक फ़ील्ड अलाइन कर दिया तो हाइड्रोजन प्रोटॉन्स अलाइंड हो चुके हैं। तीसरा हमने इसके और इसमें प्रिसीजन मोमेंट, मेन इसमें प्रिसीजन भी है, ठीक है। इसके बाद में हमने देखा कि रेजोनेंस, कि अब रेजोनेंस में क्या हो रहा था कि जो भी रेजोनेंस में R F R F intensity जा रही थी as equal to Larmor frequency, जिससे कि क्या हो रहा था जो लॉन्गिट्यूडनल मैग्नेटाइजेशन था वो ट्रांसवर्स में कंप्लीट हो गया था, ठीक है। तो उसके बाद में हो रहा था कि रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन में हमने देखा जो ट्रांसवर्स मैग्नेटाइजेशन था वापस से लॉन्गिट्यूडनल में चेंज हो रहा था, डीफेजिंग हो रही थी, और जो प्रोटॉन्स थे high energy to low energy में आ रहे थे, high energy to low energy में आने के कारण ही वो एनर्जी को रिलीज कर रहे थे और एम आर सिग्नल प्रोड्यूस कर रहे थे, ठीक है। उसके बाद में हमने देख लिया कि इमेज को रिकंस्ट्रक्ट कर दिया। इमेज को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए हमने क्या क्या किया है, सबसे पहले ग्रेडियंट यूज़ किया है, ग्रेडियंट कॉइल्स को यूज़ करके ग्रेडियंट मैग्नेटिक फील्ड बनाया है, जिससे कि हमें एग्जैक्ट लोकेशन पता चल सके सिग्नल की। दूसरा हमने इसमें फॉरियर ट्रांसफॉर्मर मेथड यूज़ किया है, फॉरियर ट्रांसफॉर्मर मेथड यूज़ किया है ताकि लास्ट हमको इमेज जो है रिकंस्ट्रक्ट होकर के मिल सके, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एमआर का प्रिंसिपल या फिर वर्किंग भी कह सकते हैं, ये कंप्लीट होता है। अगर आपको यहाँ तक कि मैं कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, I will explain it in next video, ठीक है, अगर आपको कोई भी डाउट है तो। और इसके बाद में हम इसमें कंपोनेंट्स ऑफ MRI देखेंगे कि जो MRI की हार्डवेयर MRI मशीन में क्या-क्या कंपोनेंट्स यूज़ कर सकते हैं। So thanks for watching.